दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to install net framework 3.0 and 4.0 series. तो किस तरह इसको हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके लिए हमें ओपन करना होगा विंडोज़ की सेटिंग को। सबसे पहले हमने क्या करना है, स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है और सेटिंग पर अप्लाई करना है। तो जैसे ही हम कर लेंगे, इसके बाद हमने अपडेट एंड सिक्योरिटी इसको सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद चंद सेकंड यहाँ पर हमने वेट करना है और बॉटम में फाइंड करना है व्यू अपडेट हिस्ट्री और इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम देख सकते हैं विंडोज़ अपडेट हिस्ट्री जो है या ऑप्शनल या क्वालिटी अपडेट जो है वो यहाँ पर अवेलेबल है। इसमें भी हम देख चेक कर सकते हैं कि हमारे पास जो net framework है वो इंस्टॉल है या नहीं है। तो यहाँ से भी हम इसकी अपडेट को चेक कर सकते हैं। अगर यहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो हमने क्या करना है, टॉप पर अनइंस्टॉल के ऊपर हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही अनइंस्टॉल अपडेट के ऊपर अप्लाई करेंगे, एक बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा इंस्टॉल्ड अपडेट का। तो लेफ्ट साइड पर हमने फाइंड करना है टर्न विंडोज़ फीचर ऑन, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, मिनी बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमारे पास देख सकते हैं net framework है, तो इसके चेक के बटन पर हमने क्लिक करना है, यानी कि इसके बॉक्स में हमने चेक करना है। तो 3.0 और 4.8 जो है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा हमारी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में। ये सिंपल सा मेथड है इसको करने का। सिंपल आपने इन तमाम दोनों बॉक्स में क्लिक करना है, ओके करना है। तो जैसे ही ओके करेंगे प्रोसेसिंग ऑटोमेटिकली कंटिन्यू हो जाएगी। तो इसके बाद हमने विंडोज़ को अपडेट करना है, यानी कि विंडोज़ अपडेट की जो फर्स्ट सेटिंग है इसको हमने सेटिंग को क्लिक करना है, डाउनलोड करना है। तो जैसा कि हम देख सकते हैं हमारा जो net framework है 3.5 और 4.8 जो है वो डाउनलोड और इंस्टॉल हो चुका है। अब हमने क्या करना है, सिंपल इस बॉक्स को क्लोज़ करना है और यहाँ पर जितने भी बॉक्स हैं उनको हम वन बाय वन करके क्लोज़ करते जाएंगे। क्लोज़ करने के बाद फिर हमने अपडेट हिस्ट्री यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसको रिफ्रेश करने के बाद तो यहाँ पर हमारे पास ये एल्यूमिनेट हो जाएगा। और अगर यहाँ पर अपीयर ना हो तो आपने क्या करना है, अपनी सेटिंग को बैक करना है। बैक करने के बाद माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की जो अपडेट्स हैं उसको आपने रिफ्रेश करना है। तो जैसे ही आप रिफ्रेश करेंगे या अपने पीसी को रीस्टार्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड और इंस्टॉल हो जाएगा आपकी माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में। तो रीस्टार्ट करना अपने पीसी को बहुत ही ज़रूरी है ताकि जितनी भी इंफॉर्मेशन हैं अपडेट या रिफ्रेश हो सकें। तो सिंपल आपने क्या करना है, अपने जस्ट पीसी को रीस्टार्ट करना है।